Hey everyone, welcome to CLAT point. आज हम बात करने वाले हैं कि बचे हुए तीन चार महीने के अंदर क्या आपकी स्ट्रैटेजी रहनी चाहिए जिससे कि आप CLAT यूजी 2024 को बहुत ही अच्छे नंबर के साथ पास कर सकें, जो भी आपके ड्रीम एनएलयूज हैं, प्रोबेबली टीयर वन एनएलयूज, वो आप सबको मिल जाएं। ठीक है, तो एक एक चीज, एक एक स्टेप समझेंगे, समझने की आप लोग भी अपने एंड से कोशिश करिएगा, मैं भी समझाने की कोशिश करूंगा। और सबसे पहली चीज, जैसे ये मेरी वीडियो है, ऐसे आपने और भी वीडियोस देखी होंगी, हंड्रेड परसेंट आपको किसी भी वीडियोस का फॉलो नहीं करना है। एवरी इंडिविजुअल इज डिफरेंट। जो अच्छे सजेशंस आपको लगे आप उसको जरूर इंक्लूड करिए, जो आपको अपने हिसाब से सही ना लगे उसको अलग कर दीजिएगा, क्योंकि हंड्रेड परसेंट तो किसी का किसी इंसान पे फिट नहीं हो सकता। एवरी इंडिविजुअल इज डिफरेंट। तो ये चीज सबसे पहला मेरा आपको एक गाइडेंस था, आपको समझ में आई होगी बात। आगे देखिए बढ़े, उससे पहले ना Burn the Ships का कॉन्सेप्ट समझ लो। अब आप लोग ना इसी कॉन्सेप्ट से बिल्कुल जगह पे आगे खड़े हो चुके हो। अब आपके एग्जाम में तीन चार महीने बचे हुए हैं, यहां से ना आपके पास पीछे जाने का कोई ऑप्शन नहीं है। Burn the Ships का कॉन्सेप्ट क्या है, फिफ्टीन, फिफ्टीन हंड्रेड के आसपास की बात है। एक हर्नान कॉर्टेस करके कैप्टन थे, ये अपनी शिप और अपनी सेना के साथ स्पेन पे युद्ध करने के लिए लड़ने गए थे। वहां पे जब ये इनकी सेना और ये निकल उतर गए शिप से, तो इन्होंने अपनी सेना से कहा कि भैया शिप को जला दो। पूरी सेना जो है वो इनकी तरफ दिखने लगी कि यार ये आदमी पागल हो गया है क्या, अगर युद्ध हारेंगे तो भागेंगे कैसे। इन्होंने कहा कि तुम्हारे पास भागने का ऑप्शन नहीं छोड़ूंगा मैं, या तो युद्ध करो जीतो, वरना यही निपट जाओ। यही बस अब आपके साथ है। यहाँ पे निपटने से मेरा मतलब ये नहीं कि नहीं हुआ तो बस हम लोग निपट जाएंगे, मतलब ये है कि अगले चार महीने में ना अपना हंड्रेड परसेंट दो, क्योंकि अब अगर नहीं किया ना तो CLAT का पेपर साल में एक ही बार होता है, फिर अगली साल होगा, फिर जो भी आपके ड्रीम एनएलयूज है ना वो चले जाएंगे। तो अब पीछे कुछ नहीं छोड़ना है, अपना हंड्रेड एंड वन परसेंट देना है इस एग्जाम के लिए, क्योंकि खोने के लिए सब कुछ है, कोई बैकअप चीज नहीं है, कुछ नहीं है। ये चार महीने आपने मेहनत नहीं करी ना, सब काम खराब है। आपने पिछले पहले कुछ महीने मेहनत नहीं करी, अब चार महीने अच्छे से कर ली तब भी ठीक है, बट अगर पहले बहुत मेहनत कर ली उधर चार महीने कुछ भी लापरवाही करी ना तो फिर बहुत दिक्कत हो जाएगी। तो ये Burn the Ships की चीज समझ लो, ठीक है। अब आगे बढ़ते हैं। सबसे पहली चीज एंड सबसे मोस्ट इंपॉर्टेंट चीज जो मैं आपको गाइड करना चाहूंगा वो ये रहेगा कि अपने बेसिक से मत हटना। ऐसा नहीं है कि चार महीने बचे हैं तो कुछ बहुत अलग करना है। जो बेसिक आप अब तक करते हुए आ रहे हो ना, आपको वही करना है। जैसे आप न्यूज़पेपर पढ़ते हो या फिर रीडिंग के ऊपर जैसे भी आप वर्क करते हो वो आप करना है, करना है। एनालिसिस मॉक, टेकिंग Mocks जैसे आप करते हो वैसे ही करना है। Practising questions through books, material जो भी आप करते हो करना है। क्लासेस आपने जो भी कोचिंग ज्वाइन कर रखी है, जैसे CLAT POINT जिसने कर रखी है, जिसने जो भी कर रखा है, आप कोचिंग की क्लासेस जैसे अटेंड करते थे करना है। द थिंग इज जो करते आ रहे हो ना अभी तक वो करते चलो।
ये एम एस धोनी है, ठीक है। एम एस धोनी को एक गेंद पे लास्ट में छह रन मारने हैं, तो क्या M S Dhoni left hander होकर बैटिंग करने लग जाते हैं क्या? नहीं ना, he is a right hander, वो राइट हैंडर ही बैटिंग करते हैं। मतलब क्रक्स सिचुएशन आ रही है, ये हमें समझ में आ रहा है, एग्जाम पास में आ रहा है, ये बात बिल्कुल सही है, लेकिन करना तो बेसिक ही है ना। बैट पकड़ना है, क्रिच पे खड़े होना है, दो बार टेक मारनी है और बॉल का वेट करना है। बॉलर के फेंकने से पहले थोड़ा हिट कर देना है। द थिंग इज बेसिक जो करते आ रहे हो ना वही करना है। ये मत सोचना ये कुछ बहुत अलग करना है, आपको बेसिक फॉलो करनी है और इस चीज को समझना, जो आप करते आ रहे हो वो करते रहो। अभी सारी चीजें आपको नवंबर 15 तक एटलीस्ट करते हुए आनी है, चाहे रीडिंग न्यूज़पेपर हो चाहे कुछ हो, उसके बाद आप चेंज कर सकते हो, लेकिन नवंबर 15 तक आपको as it is basic follow करनी है। इसके बाद देखिए अगर हम आगे बढ़ें, डाउट के ऊपर मेरा एक सबसे इंपॉर्टेंट पॉइंट है। अब जो 3-4 महीने हैं ना, इसमें कुछ भी डाउट मत छोड़ना। जैसे देखो क्या होता है, मैं आपको इसका एक एग्जांपल देता हूं, बहुत ही हाइपोथेटिकल, बहुत छोटा एग्जांपल दे रहा हूं। इंडिया का नेशनल गेम क्या है? कुछ बच्चे अभी कहेंगे hockey, but hockey is not a national game. अगर आप ढंग से थोड़ा रिसर्च करोगे तो हमारी गवर्नमेंट ने ये कहा है कि इंडिया ने ऑफिशियली कोई भी नेशनल गेम रिकॉग्नाइज नहीं किया हुआ है। ये CLAT में नहीं आएगा, एक बहुत हाइपोथेटिकली समझाने के लिए कह रहा हूं। बट आपके दिमाग में ये डाउट था कि यार एक बंदे ने कह दिया, जैसे मैंने कह दिया कि इंडिया का नेशनल गेम हॉकी नहीं है, और आपके दिमाग में डाउट है, आपने ना इसको सर्च नहीं किया, आपने कहीं इसको डाउट अपने मेंटोर से पूछा नहीं, टीचर से नहीं पूछा, तो ये डाउट आपका हमेशा रह जाएगा। और जस्ट इन केस मान लो कि इंडिया का नेशनल गेम क्रिकेट होता, जो कि नहीं है, बट होता, तो आप अपना डाउट क्लियर करने जाते तो पहले ये समझते कि हॉकी नहीं है और फिर ये भी समझते कि क्रिकेट भी है। मतलब डाउट क्लियर करने बहुत जरूरी है, क्योंकि डाउट ना सिर्फ उस चीज का डाउट क्लियर नहीं करता है, वो उसके आसपास की चीजों का जो भी उससे रिलेटेड होती है वो भी क्लियर हो जाता है। तो जो भी आपकी कोचिंग है, जो भी आपकी फैकल्टी है, जो भी आपके मेंटोर हैं, उनसे डाउट्स क्लियर करिए। अब नहीं करोगे तो कब करोगे? अब अगर अपने फाइनल स्टेज पे नहीं पहुंचोगे तो कब करोगे? तो जो भी आपके डाउट्स हैं सारी आपको अपनी चीजों को क्लियर करना है, समझना है। ये मेरा चौथा आपसे एक इंपॉर्टेंट पॉइंट रखने का बात है, ठीक है। इसके बाद सर हम Subjective test ज्यादा दें क्या पेपर पास आ गया है तो मॉक ज्यादा दें? देखो, excess of anything is very bad. ये मूवी देखिए, रब ने बना दी जोड़ी, ये इन लोगों ने गोलगप्पे खा लिए थे, फिर दोनों के पेट खराब हो गए थे, याद है ना? हम भी कहीं पार्टी शादी में जाते हैं, फ्री का खाना देखते हैं, बहुत खा लेते हैं, पेट खराब हो जाता है। मॉक टेस्ट लिमिट में दो, सेक्शनल टेस्ट अनलिमिटेड दो। देखो बात इतनी सी है कि मॉक टेस्ट क्या करता है, आपको पूरा दो घंटा बैठना पड़ेगा, दो घंटे में सारे सेक्शंस देने होंगे। जस्ट आप ये सोचो कि क्या पता किसी इंसान का लीगल अच्छा है पर सीआरआरसी अच्छा नहीं है, बट अगर वो दो घंटे बार बार मॉक दे रहा है तो वो जो अच्छा है वो भी कर रहा है, ठीक है। तो ज्यादा फोकस सेक्शनल टेस्ट पे करो। सेक्शनल टेस्ट में आप ज्यादा क्वेश्चन सॉल्व कर सकते हो, ज्यादा एफिशिएंसी से काम कर सकते हो। और इसका मतलब ये नहीं आपको मॉक नहीं देना है, आप वीकली एक मॉक दो ना, बहुत है।
नवंबर, मेरा तो देखो सजेशन ये रहता है कि वीकली एक मॉक देना है। अगर आप उस स्टेज पे पहुंच चुके हो कि 80 85 प्लस ला रहे हो तो भाई आप दो आपको अपने हिसाब से, लेकिन अगर आप नॉर्मल स्टेज पे हो ना, मैक्सिमम टू मैक्सिमम वीकली एक मॉक दो, उसको प्रॉपर एनालिसिस करो, ज्यादा फोकस सेक्शनल टेस्ट पे दो। अब हमारे ना कुछ विद्यार्थी आएंगे, कहेंगे कुछ स्टूडेंट्स कि सर सेक्शनल टेस्ट कहां से लाएं? अरे यार इतने सारे Mocks आपके पास अवेलेबल है ना telegram पे, उनको सेक्शनल टेस्ट की तरह दो ना। लीगल का पोर्शन टाइमर ऑन करके दो, सीआर का पोर्शन टाइमर ऑन करके दो, आरसी का पोर्शन टाइमर ऑन करके दो। तो ये करना है आपको, ठीक है। चलिए ओवर नहीं करना है किसी भी चीज को, ये बात ध्यान रखना वरना पेट खराब हो जाएगा, ठीक। इसके बाद question, which will give more return, practising weak section और Practising strong सेक्शन, ठीक है, ये भी समझ लेते हैं, जस्ट अ मिनट। हाँ देखो, सबसे पहली चीज तो ये है कि सर मुझे यही नहीं पता कि मेरा स्ट्रॉन्ग सेक्शन क्या है, मेरा वीक सेक्शन क्या है, ये मुझे कैसे पता पड़ेगा? एक कॉपी बनाओ, मॉक जो देते हो ना उसमें मॉक वाइज नंबर लिखो, नंबर लिख के सेक्शन वाइज डिवीजन लिखो कि भाई आरसी में कितना आया, सीआर में कितना आया, करंट अफेयर में कितना आया। तीन चार पांच Mocks को जब कंपेयर करोगे ना, यू विल एनालिसिस कि भाई किस सेक्शन में हम वीक हैं, हम सीआर आरसी में वीक हैं क्या, हम इंग्लिश करंट अफेयर में वीक हैं क्या, हम क्वांट में वीक हैं क्या, हम किस में वीक हैं। तो ये चीज आपकी वहीं से क्लियर होगी। सबसे पहली चीज तो एक कॉपी बनानी है, मॉक जितने भी दो सबको लिख डालो। अगर अभी तक ये नहीं किया है तो अब से शुरू कर दो, जब जागो तब सवेरा वाली बात होती है, ठीक है। देन नाउ सेकंड थिंग कि सर uh, ज्यादा प्रैक्टिस हम वीक पे करें कि हम स्ट्रॉन्ग सेक्शन पे करें। पहली चीज ये रिकॉग्नाइज करो आपका जो वीक सेक्शन है वो क्या क्वांट है क्या, एक बात बता रहा हूं, या वो C R एंड आरसी है, या वो करंट अफेयर है। तो अगर आपका जो सब्जेक्ट वीक है ना, वो ऐसा सब्जेक्ट है जो अच्छा अमाउंट कंसिस्ट करता है इस पेपर के अंदर, अच्छे खासे मार्क्स आएंगे जिसके अंदर, तो भाई उस पर तो काम करना पड़ेगा ना, उस पर ज्यादा काम करना पड़ेगा। If you are doing good in current affair then focus on CR and RC ना, अगर वहां नंबर कम रहे हैं। क्वांट में मैं इसलिए नहीं बोलता हूं कि 12-14 नंबर का है, उसमें अगर आप 5 घंटे भी लगा लोगे आपका वो वीक है तो भी 7 8 9 नंबर ला पाओगे, तो थोड़ा बहुत लगाओ, उस पर ज्यादा ध्यान मत दो। लेकिन बचे हुए 4 सेक्शन में जो भी आपका वीक है ना, उस पर ज्यादा मेहनत करो। इन द एंड आपको हर सेक्शन में अच्छे स्कोर करोगे तभी सेलेक्ट हो पाओगे। आप हवा में सोच के चलोगे ना कि मैं करंट अफेयर में फुल बटा फुल ले आऊंगा, मेरी बहुत अच्छी है, ये नहीं होता है। पेपर बहुत उल्टे सीधे भी आ जाते हैं, लास्ट ईयर बड़े बड़ों के नंबर नहीं आए, तो ये चीज तो करके ही नहीं चलनी। क्वांट के अलावा कोई भी सेक्शन से रिस्क नहीं लेना है। तो ऑफकोर्स जो आपका वीक सेक्शन है ना, you need to work on it, but it doesn't mean कि आप स्ट्रॉन्ग सेक्शन को छोड़ दो, वरना विराट कोहली का कवर ड्राइव स्ट्रॉन्ग सेक्शन है, तो ऐसा थोड़ी कि वो कवर ड्राइव मारना ही प्रैक्टिस नहीं करता होगा जब नेट पे खेलता होगा, कम खेलता होगा, उसे पता है मैं तो मार ही लूंगा, बट खेलता होगा, तो वो तो करना ही है। लेकिन अगर उसको पुल शॉट वीक लगता है तो वो पुल शॉट पे ज्यादा प्रैक्टिस करता है, समझ रहे हो? आपको पता होगा कि ना जाने कितने खिलाड़ियों के पुल शॉट पे करियर खत्म हो गए।
सुरेश रैना का करियर शॉर्ट बॉल पे खत्म हो गया, ठीक है। कहने का मतलब यह है कि इंसान को जब पता पड़ जाए ना कि मेरा ये वीक सेक्शन है, अगर आपने उस पर काम नहीं किया तो आप एक्सपोज हो जाओगे, आप खत्म हो जाओगे। ये चीज आपको समझनी है। These things are just an hypothetical examples to make you understand. Don't getting, don't be get serious कि सर रैना को आपने क्यों कह दिया, हम तो हमारा फेवरेट है। इसके बाद देखो लास्ट में एक नया कॉन्सेप्ट आपके दिमाग में आता है कि सर अब ये बचे हुए टाइम में हम रिवीजन ज्यादा करें या new concept ज्यादा पढ़ें। तो देखो भाई, revision is always greater than studying new concept. If you have watched this movie Chandni Chowk to China, there is a dialogue in this movie कि मुझे तुम्हारे उन दस हजार मूव से खतरा नहीं है जिसकी प्रैक्टिस तुमने एक बार की है, मुझे तुम्हारे उस एक मूव से खतरा है जिसकी प्रैक्टिस तुमने दस हजार बार करी है। तो ये बात आप समझ लो कि आप ना जितने ज्यादा से ज्यादा नई चीज पढ़ लोगे, आपको CLAT वाले दिन ना सब याद नहीं रहेगा, याद वही चीज रहेगी जिसको आपने बहुत मल्टीपल टाइम्स रिवीजन किया होगा। तो एटलीस्ट करंट अफेयर या जो भी सब्जेक्ट्स आपके रिवीजन मांगते हैं, जो भी आपके छोटे-छोटे कॉन्सेप्ट्स हैं लीगल में कहीं भी, कुछ नहीं तो एग्जाम तक उसको पंद्रह से बीस बार रिवाइज करना है मिनिमम, कि वो आपको याद रहे, समझ में आए। तो ऑलवेज प्रेफर रिवीजन। ये नहीं कि मैगजीन करंट अफेयर की पढ़ रहे हैं तो पचास जगह से पढ़ने लग गए, साठ जगह से पढ़ने लग गए। मैंने हमेशा आपसे कहा है मैक्सिमम टू मैक्सिमम दो कोचिंग्स के मैगजीन्स आप रेफर कर सकते हो, जो टॉपिक सेम है उसको एलिमिनेट कर सकते हो, एंड एक भी चलेगा, ठीक है, अगर आप न्यूज़पेपर एंड एवरीथिंग खुद से करते हैं या सेशंस देखते हैं। देखिए जैसे CLAT POINT की राइज मैगजीन आप कर रहे हो, ठीक है, आपको क्रॉस चेक करना है, किसी और एक कोचिंग की मैगजीन पकड़ लो, इंडेक्स मिला लो, अगर कोई नया टॉपिक है तो वो कर लो। इन द एंड हर जगह पे घूम फिर के एक ही चीज रहेगी। तो बहुत ज्यादा अलग-अलग जगहों पे भागने से बेटर है एक दो जगहों पे स्टिक करो और उसको मल्टीपल टाइम रिवीजन करो। समझ में आई मेरी बात? तो ये एक और इंपॉर्टेंट चीज। इसके बाद विच मटेरियल्स टू यूज। अगर बहुत ज्यादा मटेरियल यूज करोगे तो भी आपको बहुत कम रिटर्न मिलने वाला है, ठीक है, बहुत कम मटेरियल यूज करोगे तो भी लो रिटर्न आएगा। तो सही क्या है? सही ये कि रीजनेबल अमाउंट ऑफ मटेरियल्स आपको यूज करना है और जिसपे आपको ग्रेट रिटर्न्स मिलने वाला है। देखो telegram पे आज की डेट में अबंडेंस ऑफ कंटेंट पड़ा है, पर ये थोड़ो कि जिस भी कोचिंग का डेली मॉक आ रहा है आप मॉक दिए जा रहे हो। बी स्मार्ट, आप अपने डिसीजंस खुद लो, आप सेलेक्ट करो कि हाँ मुझे ये ये देना है, बाकी मैं सेक्शनल टेस्ट में दूँगा, या उनका ये आया है, उनका ये आया है, उनका ये आया है, तो मैं इसमें इतना इतना करूँगा, इससे ज्यादा नहीं करूँगा, मुझे अपना भी काम करना है, मुझे अपना भी तैयारी करना है। तो ये मत समझो, डोंट रन आफ्टर ये मटेरियल भी करना है एंड वो भी करना है। Don't go on a random Telegram channel search of materials. At this point you should decide which material you will use in the course of these four month. ये चार महीने ना बहुत प्रीशियस हैं और ये अब आपको डिसाइड करना है कि भाई ये कैसे करना है।
जब कोई भी प्लेयर बैटिंग करने के लिए आता है तो किसी और का बैट लेके थोड़ा आता है, अपना ही बैट लेके जाता है ना। ये थोड़ा कि कोहली का बैट ने शतक मारा है तो मैं आ, वो रोहित शर्मा उतरे कि अलावा कोहली तुम्हारे बैट से खेलेंगे, नहीं यार, वो अपने बैट से खेलेगा। तो अपनी आप डिसाइड करो कि भाई मुझे ये ये चीजें इन इन कोचिंग के मटेरियल्स देने हैं, इन इन कोचिंग के Mocks पढ़ने हैं, इन इन कोचिंग की ये करनी है, that's it. Make yourself limited. वो हॉर्स के दोनों तरफ ऐसे लगाते हैं ना, अब ये चार महीने आपके ऐसे होने चाहिए। अब ये नहीं है कि आपको बहुत पढ़ना है, अब आपको कंसाइज पढ़ते हुए एक डायरेक्शन में भागना है, ये चीज समझ लो, ठीक है। इसके बाद lastly a general tip, please plan your day beforehand. ये देखो बहुत बड़ा बड़ा यहाँ पे लिखा हुआ है, बट आप लोग पढ़ नहीं पाओगे, मैं आपको ऐसे समझाता हूं, समझना हमने इसमें क्या लिखने की कोशिश करी है। देखो हम लोग ना बहुत आगे का प्लान बनाते हैं। अब तीन महीने बाकी हैं, चार महीने बाकी हैं, कल को दो महीने ही बाकी रहेंगे एग्जाम में, तो आप ये सोचोगे कि मुझे एक महीने में ये करना है, मुझे डेढ़ महीने में ये करना है। देखो एक अपना बड़ा प्लान बनाओ, पूरा चार महीने का एक प्लान तैयार करो, ठीक है। पर वो चार महीने का प्लान एक दिन में तो कवर नहीं होगा ना, तो यहां तक पहुंचने के लिए छोटे-छोटे प्लान्स बनाओ, ठीक। अपने प्लान्स को आपने फाइनल तक का एक प्लान बनाया है कि मुझे ऐसे ऐसे करना है, बट वो एक दिन में नहीं होगा, मतलब वो आपको विथ टाइम धीरे धीरे होगा। तो बहुत आगे का मत सोचो कि आज से एक महीने बाद मैं ये कर लूंगा, डेढ़ महीने बाद ये कर लूंगा। डेली आपके प्लान को अपने हिसाब से तैयार करो। जैसे आप सुबह उठ रहे हो, कोई स्कूल जाता होगा, कोई ट्यूशन जाता होगा, कोई ड्रॉप में होगा, तो you know yourself ना, तो आप डेली का अपना प्लान बना के चलो। और ये नहीं कि सुबह उठ के बनाओ, मेरा सजेशन ये है कि रात में सोने से पहले ही नेक्स्ट डे आपको क्या करना है सोच लो कि सीआर का सेक्शन लगाना है, आरसी का लगाना है, लीगल का लगाना है, किसी दिन मॉक देना है, करंट अफेयर की मैगजीन पढ़नी है, रिवीजन करना है, वो सेशन देखना है, क्लास करनी है, तो पूरा शेड्यूल बना लो। और शेड्यूल में ना कभी भी टाइम टेबल मत बनाना। टाइम टेबल एंड शेड्यूल में बहुत अंतर है। टाइम टेबल में क्या बच्चा लिखता है कि मैं पांच बजे उठूंगा, सात बजे पढ़ूंगा, आठ बजे पढ़ूंगा, नौ बजे पढ़ूंगा। अब जब अगर आप किस्मत से इसमें से किसी एक टाइम को मिस कर दोगे ना, तो आप गिल्ट में चले जाओगे, पूरा दिन खराब हो जाएगा। Don't make this type of time table. आपको क्या बनाना है कि मैंने अगले दिन का टारगेट रखा है बीस क्वेश्चन सीआर के लगाने, पांच क्वेश्चन आरसी के लगाने, दस क्वेश्चन लीगल के लगाने, छह क्वेश्चन क्वांट के लगाने, इतना पढ़ने, मैगजीन्स पढ़ने, इतने टॉपिक्स पढ़ने। तो इस तरीके के टारगेट्स बनाओ, ठीक है। एंड डे वाइज आगे बढ़ो। सौ रन का टारगेट चेस करना है किसी टीम को तो वो पहली गेंद से थोड़ा चेस कर पाएंगे, उनको धीरे धीरे करके एक एक रन, दो दो रन, पांच पांच रन, छह छह रन, दस दस रन, चार चार, ऐसे करके आगे बढ़ना पड़ेगा, and then they will reach around hundred. तो ये चीज आपको समझनी होगी, ठीक है। तो दिस इज इट, ये था हमारा सारा सार जो आपको अब अगले तीन चार महीने में करना है। प्लस CLAT POINT ने फोर मंथ के लिए एक जो कोर्स लॉन्च किया है हमारा, जिसका नाम है CLAT UG 2024 Avenger batch. Price इसका ओनली 17,999 रुपीज है। सेवन बुक्स CLAT POINT की आपके घर पे हम डिलीवर करेंगे। 50 प्लस Mocks हम आपको देने वाले हैं, सेक्शनल टेस्ट हम आपको देने वाले हैं।
पर्सनल मेंटरशिप हम आपको देने वाले हैं। इसके अलावा वन टू वन सेशंस, सारी चीजें जो भी आपको इस एग्जाम को क्रैक करने के लिए चाहिए, everything you are going to get it. If you are preparing for 2025 CLAT तो आप हमारा विजेता बैच देख सकते हो। और अगर आपको सिर्फ हमारे Mocks चाहिए, 50 प्लस Mocks हैं 3999 रुपीज में, जिसके आपको पीडीएफ्स भी अवेलेबल हैं। ऐसा नहीं है कि आपको पीडीएफ नहीं मिलेंगे, पीडीएफ भी मिलेंगे। आप प्रिंट आउट निकाल के ओएमआर शीट के थ्रू उसको घर पे, घर वाले कंडीशन में दे सकते हो, जो कि इन दी एंड CLAT का पेपर जो है वो ऑफलाइन होने वाला है। तो I hope you have find this video useful. Don't forget to like, share, subscribe the channel. हंसते रहिए, मुस्कुराते रहिए, पढ़ाई करते रहिए। And don't forget the last thing जो मैं बोलने जा रहा हूँ, मंजिलें मिलेंगी भटकते ही सही, गुमराह तो वो हैं जो घर से निकले ही नहीं। तो आप सभी लोग मेहनत कर रहे हो, आई नो, बढ़ते रहो आगे, कहीं ना कहीं कभी ना कभी सफलता मिलेगी। आज मॉक में स्कोर नहीं कर रहे हो, अगले महीने करोगे, उसके अगले महीने करोगे, या सीधे CLAT में कर लोगे, ठीक है। बट आपका जो काम है ना वो करते रहना है, ठीक। थैंक यू सो मच, जय हिंद।